यार अगर आप इस वीडियो में इसलिए आए हो कि आपको बस सोनोग्राफी में बच्चे का जेंडर यानी कि लड़का है या लड़की ये जानने की क्यूरियोसिटी है, ऐसे लोगों के लिए नाश्ते की व्यवस्था साइड के पंडाल में की हुई है। आराम से सेक्स का आस्वाद लो, नहीं क्या स्नैक्स, स्नैक्स का आस्वाद लो और इस वीडियो को चुपचाप एंड तक जरूर देखो।
अरे शर्म करो।
पर नहीं, कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनको कुछ सुनना ही नहीं है, हमें बस इतना बता कि जेंडर क्या है, बाकी बकचोदी मत सुना। ऐसे लोगों को बोलना चाहूंगा कि अगर आप सिर्फ और सिर्फ इसी एकमेव उद्देश्य से इस वीडियो को देख रहे हो तो आपको कोई वैल्यू नहीं मिलने वाला, आप अभी निकल सकते हो।
पहली फुर्सत में निकल।
देखो आज अपन इस वीडियो में एक केस स्टडी डिस्कस करने जा रहे हैं। एक इंडिया का बहुत बड़ा ब्लॉगर है जो कि मुंबई से है, जिसके पास एक बहुत बड़ी सुपर बाइक है, जिसके ऊपर वो ऑल इंडिया ट्रैवल करते रहता है। अब तो बहुत बड़ा हो गया, अब तो इंटरनेशनल ट्रैवल करने लगा है।
मैं बचा हूँ, बहुत बचा हूँ मैं तुमसे।
मैं पर्सनली यार उसका बहुत बड़ा फैन हूँ, आई मीन उसके व्लॉगिंग के स्टाइल का। पर उसने कई बार ऐसी ऐसी हरकतें की है ना जिसके वजह से दिल टूटा है यार। अपन उसका नाम नहीं लेते, अपन उसको प्यार से हीरो बोलते हैं, क्योंकि हीरो जैसी पर्सनालिटी है उसकी। और वैसे नाम लेने से तो अपन डरते नहीं, देखो डरते तो हम देश के बाप से भी नहीं है, समझ रहे हो?
इस देश के बाप हैं, प्राइम मिनिस्टर है।
कौन है?
हाँ बिल्कुल, आप हमारा कोई भी प्रीवियस वीडियो उठा के देख लो, हम लोगों ने कई बार मोदी जी और अमित शाह को भी उनकी गलतियां बताई है। वो बताने के लिए भी एक जिगर लगता है, वो हम लोग रखते हैं। तो ये हीरो अपना किस खेत की मूली है, पर यार ये पर्टिकुलर बंदा है ना, ये हमारे दिल के बहुत करीब है, हम लोग फैन है यार उसके, तो इसलिए नाम क्यों ले, <laughs> सो फार सो गुड ऐसे ही चला लेते, हीरो बोलते हैं अपन उसको।
हाँ, सावधान इंडिया वाला हीरो ना।
कौन बोला मैं?
तुम्हें शर्म है?
जोक सपाट, टॉपिक बहुत ज्यादा सीरियस है। देखो इंडिया में प्रीनेटल जेंडर आइडेंटिफिकेशन यानी कि बच्चा जब मां के पेट में होता है तब उसका लिंग यानी कि उसका जेंडर, वो लड़का है या लड़की, ये चीज आइडेंटिफाई करने के लिए किसी भी लेबोरेटरी टेक्निक का इस्तेमाल करना, फिर चाहे वो ultrasound हो या कोई लैब टेस्ट हो, किसी भी तरीके से उसका जेंडर आइडेंटिफाई करना एक कानूनन अपराध है, एक क्रिमिनल ऑफेंस है। और अनफॉर्चुनेटली इंडिया के एक बहुत नाम, क्या बोलते हैं उसको यार, बहुत नामांकित व्लॉगर ने ये चीज कर रखी है। तो अब उसी को लेकर आज अपन इस वीडियो में डिटेल में बात करने जा रहे हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब कीजिए। देखो इतिहास और प्रेजेंट दोनों गवाह है कि इंडिया में अगर कानून व्यवस्था एग्जिस्ट करती है तो वो बस ऑन पेपर होती है। इसका सबसे बड़ा एग्जांपल होती है अपनी गवर्नमेंट्स। देखो ट्विटर पे कितना भर भर के ज्ञान फैलती है। कोरोना पैंडेमिक खत्म होने आया तो भी दिन के 30-40 मैसेजेस तो लगे पड़े रहते हैं इस ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट पे। बट एक्चुअल में कंडीशन कुछ और है। असलियत में क्या चल रहा है तो इलेक्शंस और जन आशीर्वाद यात्रा।
तीन मिलियन टन के बेस पर पांच मिलियन टन जाने के लिए हम बिल्कुल तैयार हैं।
मास्क तो कब के उतार के फेंक दिए और सोशल डिस्टेंसिंग के नाम पे
टपाटप टपाटप टपाटप।
क्या करें, हम लोगों ने ही ऐसे बेवकूफों को चुन के जन आशीर्वाद दिया है और <laughs> आज इन्हीं लोगों को हम लोग रोल मॉडल समझ रहे हैं। महाराष्ट्र के गवर्नर साहब खुद एक लेडी के मुंह से मास्क ऐसे उतार रहे, ऐसे।
आप देखिएगा, मास्क अब सभ्य समाज का प्रतीक बन जाएगा।
तो अब आप मुझे बताओ कि आम आदमी आखिर मास्क ना पहनने पर फाइन क्यों भरे? मर भी गया तो भी नहीं पहनेंगे मास्क। अब ये लो एक और मंत्री जी की सुनो।
तो मास्क पहनेगा तो पार्लर कैसे चलेगा? ब्यूटी पार्लर भी चलना चाहिए।
मास्क नहीं पाया।
बाय the way, जो इंसान आप लोगों ने अभी अभी देखा वो एक स्टेट का चीफ मिनिस्टर है। वो इंकरेज कर रहा है कि मास्क मत पहनो और उनके स्टेटमेंट के बाद इंडिया में सेकंड वेव ने अपना कहर दिखाना शुरू कर दिया। सारा सीन आपके सामने बाकी का। तो सौ बात की एक बात, अपने देश में कानून व्यवस्था है, मेरा अपने देश के संविधान पे पूरा भरोसा है, बस लोगों पे नहीं है। नहीं नहीं, I am very serious. अपने देश में कानून है पर वो फॉलो करने के लिए नहीं है, या तो तोड़ने के लिए है, या तो मैनिपुलेट करने के लिए, या तो इस्तेमाल करने के लिए, I mean miss use करने के लिए, या फिर कुछ नहीं तो अपन कानून को किस तरीके से बाईपास कर सकते हैं यह सोचने के लिए कानून व्यवस्था का इस्तेमाल किया जाता है।
इससे बड़ा अन्याय भला क्या हो सकता।
हाँ हाँ, एक्चुअल पॉइंट पे आते हैं, लेकिन उससे पहले हमें कुछ चीजें समझ के लेनी पड़ेगी। हिंदुस्तान की कानून की किताब में एक बहुत ही सीरियस लॉ है जिसे जाना जाता है pre conception and pre natal diagnostic techniques act. इस एक्ट के अनुसार स्पेसिफिकली इस पर्टिकुलर हिस्से के बारे में बात करते हैं जिसमें प्रोविजंस दी गई है रिगार्डिंग जेंडर आइडेंटिफिकेशन। अगर कोई बंदा या कोई team specifically without any medical reason उस बच्चे का जेंडर आइडेंटिफिकेशन करने की कोशिश करेगी जो कि मां के पेट में है अभी, ये कानूनन एक अपराध है। फिर चाहे इसमें कोई भी इन्वॉल्व हो सकता है, medical practitioner, radiologist, lab technician, उस बच्चे का बाप, उस बच्चे की माँ, कोई भी हो, उनको सभी को तीन साल की जेल, दस हजार रुपए से लेकर पचास हजार रुपए तक का जुर्माना या फिर यह दोनों की सजा सुनाई जा सकती है। ये लॉ 1994 में इंट्रोड्यूस किया गया, जिसका एक्चुअल अमेंडमेंट हुआ 2003 में। चलो ये तो वही टेक्निकल बात है, लेकिन क्या कभी आपने ये सोचा कि इस लॉ को इंडिया जैसे डेवलपिंग कंट्री में लाने की जरूरत आखिर क्यों पड़ी? थोड़ा सा अपन फ्लैशबैक में चले जाते हैं। 1980s में जब इंडिया में सबसे पहली बार ultrasound जैसी एडवांस टेक्निक का इस्तेमाल होने लगा पब्लिक पे, काफ़ी लोगों का कल्याण होने लगा। मेडिकल साइंस में ही अपने आप में बहुत बड़ा चमत्कार था, खास करके जो सीरियस मेडिकल कंडीशंस होते हैं जैसे कि renal stone, gall bladder stone या फिर यूरिनरी ब्लैडर स्टोन या फिर pregnancy जैसी मेडिकल कंडीशंस जिसमें एक्सरेज का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, बच्चे को किस तरह से मॉनिटर किया जाए, तो ये ultrasound सच में वरदान साबित हो रहा था। पर हम इंडियन हैं, हम किसी भी चीज़ का टेढ़े तरीके से इस्तेमाल ना करें ऐसा हो ही नहीं सकता, दिमाग ही टेढ़ा है अपना।
थोड़ी मर्यादा रखिए।
मैं सभी की बात नहीं कर रहा, पर बहुत बड़ा हिस्सा है अपने देश का जो ये सारी चीजें कर चुका है, बड़े बड़े कांड। ये फैक्ट है और इसको कोई नकार नहीं सकता। ultrasound मार्केट के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। जैसे जैसे इंडिया में अलग अलग सिटीज में ultrasound के लैब्स ओपन होना शुरू हो गए, ये बिजनेस फैलने लगा, वैसे वैसे इसका मिसयूज भी बहुत तेजी से बढ़ने लगा, कत्लेआम लिटरली शुरू होने लगा। साल के 10 लाख फीमेल जिनोसाइड्स होने लगे, फीमेल फीटस जेनोसाइड्स। ये बहुत ही सीरियस चीज है, आप समझ सकते हो। इंसान ये वाकई में एक किस्म का बहुत लालची प्राणी है। ग्रीड ये ऐसी चीज है जो इंसान को शैतान बना देती है और खुदगर्ज भी। देखो बात थोड़ी कड़वी लग सकती है लेकिन फैक्ट है, अपनी पॉपुलेशन का एक बहुत बड़ा हिस्सा आज भी, फिर चाहे उसमें अनपढ़ लोग भी आए, पढ़े लिखे रिच लोग भी आए, ये लोग सोचते हैं कि यार हमें लड़का ही होना चाहिए, लड़की तो नहीं चाहिए हमें। मतलब हम लोग अपने बच्चों में इन्वेस्टमेंट देखते हैं कि लड़का हुआ तो कैसे अपने बुढ़ापे की, अपने बुढ़ापे का सहारा बनेगा, अपने घराने का वंश आगे वो बढ़ाएगा। लड़की तो नहीं चाहिए यार, लड़की को पढ़ाना लिखाना पड़ेगा, खर्चा करना पड़ेगा और जाने वाली तो किसी और के घर पे, ऊपर से उसके ससुराल का टेंशन आएगा, तो यार ये लड़की वड़की का चक्कर हमको नहीं चाहिए। डॉक्टर साहब लड़की है क्या?
बोलने के लिए तो सब लोग ज्ञान देते हैं कि हम लोग लड़का लड़की में कोई भेद नहीं करते, पर एक्चुअल में दिल और दिमाग में कुछ और केमिकल लोचा चल रहा होता है। इस छोटी सोच के वजह से इंडिया में ऐसे लॉज बनाने पड़ते। पर एक्चुअल में फायदा क्या हुआ, ये देखो सारी लेटेस्ट न्यूज, ये देखो बड़े बड़े रैकेट्स, इसमें हिंदुस्तान के बड़े बड़े सिटीज के बड़े बड़े लोग शामिल है, जिसमें कई सारे डॉक्टर्स भी है। ये है अपने देश का असली आईना। हम लोग बस कानून का जुगाड़ू तरीके से इस्तेमाल करने की कोशिश में रहते हैं हर बार, और एक्चुअल में कितने कल्प्रिट्स को सजा मिलती है आप ही मुझे बताओ। न्यूज तो कुछ दिनों बाद न्यूज़पेपर से गायब भी हो जाती है, टेलीविजन न्यूज पे तो ऐसी न्यूज लगती भी नहीं है। <laughs> टेलीविजन न्यूज पे तो कुछ और ही सीन चल रहा होता है, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, पंजशीर और पता नहीं क्या क्या, ड्रग दो ड्रग दो। <laughs>
बॉलीवुड का नशेड़ी गैंग, बड़े नाम, बड़ा खुलासा।
अरे चुप, एक मिनट मेरी बात सुनो।
ये ऐसी छोटी मोटी चीजों के लिए हम अपना जर्नलिज्म, अपना टाइम क्यों वेस्ट करें भाई?
अब उठने जा रहा है पांच हजार साल पुराने एक ऐसे रहस्य से पर्दा।
कितने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं जी।
कुछ अच्छा काम करो, अच्छे वीडियो बनाओ जैसे मैं बनाता हूं।
अब आते हैं अपने हीरो वाली केस पे। याद है वीडियो की शुरुआत में हमने बात की थी उस हीरो के बारे में। तो अपने हीरो ने बड़े चौड़ में जेंडर आइडेंटिफाई किया अपने होने वाले बच्चे का, और वो ये बात चौड़ में इसलिए बता पाए क्योंकि उसने ये हरकत इंडिया में नहीं की, वहां दुबई में की जहां पे कोई लॉ एग्जिस्ट नहीं करता इसके रिगार्डिंग। और उसने लिटरली इस पे व्लॉग फिल्म किए, और एक नहीं दो दो व्लॉग फिल्म किए और इंडिया में पब्लिश कर दिए। इंडिया में तकरीबन हर एक वीडियो को उसके दस पंद्रह लाख व्यूज तो यूं ही मिल जाते, तो कितने पब्लिक ने देख लिया होगा उसका व्लॉग, तो आप समझ लो कितने लोगों तक ये बात पहुंच गई रहेगी। देखो यहाँ प्रॉब्लम क्या है कि हम इंडियंस ऐसी चीजों को लेकर बहुत फैसिनेटिंग रहते हैं। हमें भी लगता है कि यार ये व्लॉगर वाली लाइफ है ना, ये हमारी भी होनी चाहिए, हमें भी ये चीज़ करने को मिलनी चाहिए जो इसने की है, समझ रहे हो?
समझ रहे हो आप?
अब ये हिंदुस्तान में इतने लाखों लोगों ने ये व्लॉग्स देखे हैं, उनमें से कुछ हजारों कुछ सैकड़ों लोगों के मन में तो ये कीड़ा जागृत हुआ ही रहेगा। और ये मान लो आप वैसा ही है जैसे किसी स्कूल में टीचर्स एकदम स्ट्रिक्ट लॉज बनाते, एकदम कड़क कानून और नियम, बट फिर भी कुछ बैक बेंचर्स ऐसे होते हैं ना कीड़ेबाज, जो बराबर से बाईपास निकालते, क्लासेस बंक कर लेते, अपनी मस्ती चालू रखते, एग्जाम्स में भी चीट निकालते और बाहर खुले में आके चौड़ में बोल देते कि देखो हम लोगों ने चीट किया है, कोई कुछ नहीं उखाड़ पाया।
ये बहन सारे मिलके हमको पागल बना रहे हैं के बच्चे।
देखो जेंडर आइडेंटिफाई करने की ये निंजा टेक्निक इंडिया में सालों पहले से होते आ रही है, ये व्लॉग पब्लिश होने से पहले से। तो रिच कपल्स में तो ये बहुत बड़ा ट्रेंड है, दुबई में या तो थाईलैंड में जाके करके ही आते। तो बेसिकली ये जो अपना हीरो है ना, ये तो बस निमित्त साबित हो रहा है, मतलब जो पकड़ा गया वो चोर। पर बात की ग्रेविटी को समझे तो अपने हीरो ने जो किया वो सही किया क्या? वो अवॉइड भी तो कर सकता था, आखिर वो एक बहुत बड़ा इन्फ्लुएंसर था, उसको लोग फॉलो करते हैं, सीरियसली फॉलो करते हैं। मुझे पर्सनली लगता है अपने हीरो ने जो अपना पर्सनल स्वार्थ है उसको साइड में रख के थोड़ा सोसाइटी के बारे में सोचना बहुत जरूरी था, being an social media influencer. बात तब तक ठीक थी जब तक अपने तक थी, अपने तक या अपनी वाइफ तक। ढिंडोरा पीटने की क्या जरूरत थी? कई सैकड़ों लोग इससे इन्फ्लुएंस हो जाते हैं और कुछ ना कुछ उनके दिमाग में एक्टिविटी शुरू हो जाती है, प्लानिंग शुरू हो जाती है इसको लेके। अगेन एक कंटेंट क्रिएटर ही हमेशा शिकार होता है कंटेंट की ग्रीड का, अपने व्लॉग्स की नेसेसिटी का, बिजनेस का।
बट यार जब गूगल कर रहा था वो बंदा, तब उसको एक ना एक बार तो रियलाइज होना चाहिए था, खास करके ये गूगल वाला पॉपअप देख के गूगल खुद रिकमेंड करता है कि ये चीज़ <laughs> गलत है आपकी कंट्री में। <laughs> ये पूरा केस ऐसा है ना, मतलब मॉरल्स और एथिक्स की तो
नाही जनाची तर मनाची तर खरी।
वो भी बिना किसी लॉ वायलेशन के। हाँ, लॉ वायलेट तो नहीं हुआ है। देखो सेक्शन 23 के अनुसार ये सारी चीजें कांड जो किया है ना अपने हीरो ने, वो बाहर के कंट्री में किया है जहां पे इंडियन लॉज अप्लीकेबल नहीं होते। हाँ, पर सेक्शन 22 है जिसमें इंटरनेट से जुड़े हुए कुछ प्रोविजन है, तो उसमें ये बंदा फंस सकता है। अब ये तो कोई केस करे तो ही पता चलेगा, it's a part of a debate. मस्त में थिन लाइन टच करके वापस आना है, ये इसकी बहुत पुरानी आदत है अपने हीरो की। पहली बार नहीं किया इसने, इससे पहले भी कई बार कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल्स वायलेट किए, पर इस बार मुझे मामला थोड़ा ज़्यादा सीरियस लगा, इसलिए मैंने सोचा कि वीडियो बना के सबके साथ शेयर किया जाए। बंदे ने सबसे रीसेंट व्लॉग में मेंशन किया कि जो लोग मेरे बारे में उल्टा पुल्टा बोल रहे, ढिंडोरा पीट रहे, अपना प्रोपेगेंडा चला रहे, वो लोग अपना क्वालिफिकेशन और अपनी एज नीचे मेंशन कीजिए। देखो, मैं तो एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हूँ, हेल्थ केयर के बारे में मैं आपसे बहुत ज़्यादा जानता हूँ और उम्र में भी मैं आपसे बहुत बड़ा हूँ।
मुझे क्रेडिट नहीं चाहिए।
और ये एक्सप्लेनेशन देना भी जस्टिफाइड नहीं है कि मैं उस कंट्री में जाके जेंडर आइडेंटिफाई कर रहा हूँ जहाँ पे ये सारी चीज़ें लीगल है। पूरी दुनिया में लीगल है, सिर्फ इंडिया में लीगल नहीं है। बॉस, पूरी दुनिया की ज़रूरतें अलग है, इंडिया की ज़रूरतें अलग है। इंडिया में ये लॉ इसलिए बनाया गया है क्योंकि यहाँ की सोसाइटी में ये सारी चीज़ें हो रही है। यह हिंदुस्तान है यार, यहाँ पे दिखता कुछ और है और होता कुछ और है। आज भी भले ही लोग ऊपर ऊपर से देखा जाए तो सेलिब्रेट करते कि हमारे घर में लक्ष्मी आ गई, पर बिहाइंड द स्क्रीन कोई तो एक रिलेटिव नज़दीक वाला ही अपना आ जाता है और अपने से कह जाता है कि इनोसेंटली बोल जाता है कि जाने दे, अब क्या कर सकते हैं, ऊपर वाले की मर्जी है, लड़की हो गई, अब क्या कर सकते हैं। <laughs> ये, ये फैक्ट है, एग्जैजरेटेड थिंग नहीं है, ये फैक्ट है, ये ग्राउंड रियलिटी अपने देश की, और इसीलिए ये कानून अपने देश में जरूरी है और इसका इंप्लीमेंटेशन भी जरूरी है। ना ना ना, ये कह के भी भाग नहीं सकते कि आपके घर का नजदीकी सोनोग्राफिस्ट भी आपको बताएगा, थोड़े से पैसे एक्स्ट्रा देके देखो, बताएगा, वो भी करके देगा काम।
थोड़ी मर्यादा रखिए।
देखो, फीटल सेक्स डिटर्मिनेशन ये अपने देश के लिए कैंसर के बराबर है। अब कैंसर हुआ ही है देश को, तो क्यों ना पूरा गुटखा खा के एंजॉय करके मरा जाए, मरना तो ऐसे ही है भी, है? ऐसे बोल के अपन अपनी जिम्मेदारी झटक नहीं सकते। मैं नहीं बोल रहा, सुप्रीम कोर्ट का कहना ही है।
देश संकट में है।
हाँ, अगर ऐसी सोच देश में पनपने लगी ना तो वाकई देश संकट में है।
मजाक हो रहा है।
वो क्या बोलता था वो, we can be heroes. Really, अगर ऐसे हीरोपंथी होती है ना तो नहीं बनना मुझे ऐसा हीरो। वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर सब्सक्राइब।
खत्म।
मिलते हैं आपसे बहुत जल्द ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। हाँ।